हाय फ्रेंड्स, आपका मेरे चैनल Technical MK Dear में स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपके पास Vi sim है और Vi sim में अगर आपका दो रिचार्ज हो चुका है तो आपको क्या करना होगा। तो फ्रेंड, बहुत सारे लोगों के सिम में दो रिचार्ज हो जाता है किसी भी गलती के कारण से। अगर मान लीजिए आपने किसी दोस्त को कहा था कि रिचार्ज करवाने के लिए और मान लीजिए वो दोस्त नहीं करवाया, आप जा कर के रिचार्ज करवा लिए और जो आपका दोस्त है मान लीजिए वो रिचार्ज जा कर के करवा दिया, तो पहले आपने रिचार्ज करवाया फिर उसने भी रिचार्ज करवाया, तो आपके सिम पर दो दो रिचार्ज हो जाएंगे। तो फ्रेंड, बहुत सारे लोग ये कहेंगे कि हमारा रिचार्ज बेकार हो गया, मतलब हमारा पैसा बर्बाद हो गया। तो चलिए मैं आपको बताता हूं कि कौन सा रिचार्ज अगर आप करवाते हैं तो आपका पैसा बर्बाद होगा और कौन सा रिचार्ज अगर आप करते हैं तो आपका पैसा बर्बाद नहीं होगा। तो चलिए मैं आपको बताता हूं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले फ्रेंड आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर video pasand aaye तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा। तो फ्रेंड चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड अगर मान लीजिए आपके पास Vi sim है और अगर आप अपने भी रिचार्ज कर लिए हैं या किसी और को कहे थे तो वो भी रिचार्ज करवा दिया और आप अपने भी रिचार्ज कर लिए, मतलब दो रिचार्ज आपके सिम पे एक्टिव हो चुके हैं, तो कौन सा रिचार्ज आपका बेकार हो जाएगा, चलिए मैं आपको सबसे पहले ये बताता हूँ। तो फ्रेंड अगर आप अपने Vi sim पे अगर मान लीजिए आपने दो सौ निन्यानवे या दो सौ उनतालीस का रिचार्ज करवाया, मतलब अनलिमिटेड प्लान वाला रिचार्ज करवाया है, और वहीं पर मान लीजिए कोई बंदा जो है जिससे आप बोले थे अपने पिताजी से या भाई से या बहन से, जिससे भी बोले थे, अगर वो रिचार्ज मान लीजिए निन्यानवे का रिचार्ज कर देता है तो वो रिचार्ज आपका बेकार हो जाएगा। जैसे मान लीजिए आपने अनलिमिटेड प्लान वाला रिचार्ज करवा लिया है और वहीं पर जो आपसे निन्यानवे रुपये वाला रिचार्ज करवा लेता है या विदाउट अनलिमिटेड वाला प्लान अगर रिचार्ज करवा देता है तो आपका जो वैलिडिटी है वो वैलिडिटी बढ़ेगी नहीं, वो रिचार्ज बेकार हो जाएगा। और वहीं पर मान लीजिए आपने अनलिमिटेड वाला प्लान रिचार्ज करवाया, मतलब दो सौ निन्यानवे का रिचार्ज आपने करवा लिया और वहीं पर आपका भाई बंधु जो भी है अगर मान लीजिए वो भी दो सौ निन्यानवे का रिचार्ज करवा दिया या दो सौ उनतालीस का रिचार्ज करवा दिया तो उसकी वैलिडिटी जो है, मान लीजिए आपने अट्ठाईस दिन का प्लान लिया था तो अगर मान लीजिए उसी दिन वो बंदा अगर मान लीजिए जो भी जिसको भी आपने बोला था अगर उसी दिन वो भी दो सौ उनतालीस या दो सौ निन्यानवे का रिचार्ज करवा देता है तो अनलिमिटेड प्लान वाला कोई भी है अगर रिचार्ज करवा देता है तो आपकी वैलिडिटी जो है अट्ठाईस दूनी छप्पन दिन की वो वैलिडिटी हो जाएगी। मतलब आपका रिचार्ज जो पहले आपने किया था वो रिचार्ज अट्ठाईस दिन के बाद ख़त्म हो जाएगा और दूसरा रिचार्ज जो है वो शुरू हो जाएगा, मतलब वो अट्ठाईस दिन के बाद उनतीसवें दिन से वो स्टार्ट हो जाएगा। तो फ्रेंड आपके मन के डाउट क्लियर हो चुके होंगे कि कौन सा रिचार्ज हम अगर मान लीजिए double recharge करवा लेते हैं तो कौन सा रिचार्ज बेकार हो जाएगा और कौन सा रिचार्ज हमारा बेकार नहीं होगा। तो फ्रेंड अगर आपने अनलिमिटेड वाला प्लान दो बार तीन बार कर लेते हैं तो उसकी वैलिडिटी बढ़ती चली जाती है, और अगर वहीं पर आपने निन्यानवे रुपया कोई और छोटा रिचार्ज करवा लेते हैं विदाउट अनलिमिटेड वाला तो वो आपका रिचार्ज बेकार हो जाता है। फ्रेंड इस वीडियो में आपने जान लिया कि कौन सा रिचार्ज हम दो बार करते हैं तो बेकार हो जाएगा और कौन सा रिचार्ज दो बार या तीन बार चार बार जितने भी रिचार्ज आप करेंगे तो उसकी वैलिडिटी बढ़ती जाएगी। तो फ्रेंड इस वीडियो में बस इतना, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।